सबसे पहला कुशन लेते हैं यहां पर कि कि अगर आपको इस प्रिकार से कोई question दे रखा हो 24C4 तो इसका basically मतलब क्या है यहां पर 24 क्या है 4 क्या है तो 24 यहां पर basically n है यानि कि total number of objects और alphabets और numbers कुछ भी हो सकता है ठीक है तो यहां पर total number of object है यह 24 और 4 क्या है 4 यहां पर है R की value R4 यानि कि हम कह रहे है कि यह question कहता है कि 24 objects है उनमें से आपको 4 object select करने है और उन 4 object के कितने combination तयार किये जा सकते है वो बताओ ठीक है तो आपको यहां पर वह वाला formula यूज करना है जिसमें आप लिखते है n factorial by r factorial n minus r factorial ठीक है तो यहां पर n factorial n क्या है n का value कितना है 24 है ठीक है और उसका factorial उसके बाद यहां पर लिखते है r कितना है 4 है तो 4 का factorial यह 24 minus 4 का factorial 24 minus 4 कितना हुआ 20 हुआ ठीक है हम यहां लिख देंगे 24 का factorial by 4 का factorial by 20 का factorial इसे आगे थोड़ा सा simplify करने के लिए ताकि हमारे पास जो है कम numbers बचे calculate करने के लिए right तो हम यहां पर क्या करते है यहां पर हम करेंगे 24 into 23 into 22 into 21 into 20 का factorial ठीक है into 20 का factorial upon यहां पर हमारे पास है 4 into 3 into 2 into 1 हो गया यह ठीक है into यह हमारे पास है 20 का factorial यहां पर 20 का factorial से 20 का factorial जो है वह cancel out हो जाएगा और यहां पर 4 से हम 24 को 6 time जो है वह cancel कर देते हैं यहां पर और देखो यहां पर और क्या कर सकता है 3 से जो है वह 6 2 time और 2 से जो है वो 2 cancel out हो गया तो अब करना क्या है आपको simply आपको यहाँ पे 23 into 22 into 21 को multiply कर दिना है तो यहाँ पे आपके पास जो result आता है basically वो आपको मिलेगा 10626 इतना result मिलेगा अगया और हम क्यते है कि इन 4 objects को ले करके आप इतने प्रकार के combination जो है वो prepare कर सकते हैं ठीक है किस में से इन 24 में से यहाँ तो 24 में इसे भूर 3 गया जो है वो quantity या फिर object लेकर कि आप इतने प्रकार के combination prepare कर सकते हैं नेक्स दिखते हैं हम question number second यहां पर दे रखा है कि 13 खिलाडियों मेंसे 11 खिलाडी आपको choose करने हैं ठीक है अब 11 खिलाडी चूस करने है उसमें कुछ इन्होंने दे नहीं रखा है इतने हाइट करने हैं जो खिलाडी चूस कर रहे हो उनका color यह होना चाहिए उनके बालों को इतने होना चाहिए यह वर्यवर जो भी है इनको हमको बस कहा है कि 13 खिलाडी है हमारे पास 11 खिलाडी को चूस करो कोई वह कैसी को भीना को ध्यान में रखते हुए ठीक है उनकी height को bhinna our49 में रखते हुए उनकी सवलिकीकेशन को धिना ध्यान में रखते हुए बस 11 को सलेक्ट करो और उन 11 को ऊख कितने टाइप से सेस्रेक्ट कर सकते हो तो यह जो पुर्षन है यहां पर और बूर jäहां पे कोई पर्टिकुलर आपको कंडिशन नहीं दे रखिए तो यानि की कॉंबिनेशन जी कॉइप को प्रकार से चूह करहों थो यहां पे सिंपल हमें क्या निकालना है कि उन 11 खिलाडियों का कॉंबिनेशन क्या होगा इन 13 मैंसे तो यहां पर इस तरह से इदर कोई कुश्चन दे रखा हो तो आपको सिंपली पहले उसको इस प्रकास लिख देना है कि 13 मैंसे 11 सेलेक्ट करने हैं बिना और को बिना किसी कंडिशन को ध्यान में रखते हुए तो यह बस पहले वाले की तरह होगा क्या करना है थर्टी फैक्टोरियल अपोन 11 का फैक्टोरियल थर्टीन का मैंस 11 का फैक्टोरियल तो यह जाएगा ठीक है 13 माइनस 11 कितना हुआ ठीक है तो हम यह आप लिख देंगे 13 इतनके हो यह नीचे देखो 11 का फैक्टोरिय लिख रखा रहा है न तो इन फैक्टोरियल का मैंस 11 को स्ब्सक्राइब हो आगे हैं बढ़े देती हूँ यहाँ पर कि हम यहाँ पर क्या लिखेंगे दीक हो 5 Technology इसे आगे इस आगे लिखते है तो यहाँ पे स्टिक है अब में आपक्षे जो भी रिज़ल्ट आएगा इसका वह क्या हो जाएगा हमारा कि इतने टाइप से आप 13 में से 11 केंडिडेट को चूज कर सकते हो तिक है यह हो गया यह वाला कॉशन नेस्ट जो देखते हैं कि क्वेशन कह रहा है 12 या 12 वस्तुओं को चार लोगों में आपको समान रूप से वह बाढ़ना है तो आप कितने प्रकास से बाढ़ सकते हो अगेर कोई कंडिशन नहीं दे रखी कि किस टाइप से बाढ़ना है वागेरा बस सिंपल के रहा है को बारा चीज़े दे रखी है आपको बारा ऑब्जेक्ट दे रखे है चार ठीक है फूर यहां पर गलती से भी आर मतलि लिख रहे न यहां नहीं है ठीक है अर्ज वह आगे आएगा कैसे आएगा देखो पहली बात तो यह चाह रहा है बारा ऑबजेक्ट को चार लोगों में बढ़ना है तो एक परसन के पास कितने आपजेक्ट आएंगे एक परसन के पास जो object आएंगे वह आएंगे तीन ठीक है और अगर हर person के पास तीन तीन object आते हैं तो यह कितने हो जाते हैं 12 हो जाते हैं यानि कि एक person के पास तीन object आएंगे ठीक है तो हम यहां पे कौन सा formula यूज़ कर सकते हो हर एक person के पास तीन object आएंगे तो हम यहां पे आपको next वाल तोटल कॉम्भीनेशन ऐसे केस में आपको निकालने हैं तोटल कॉमभीनेशन तो आपको यह वाला लोगंत पैंटोरियव एन सब सक्षाम धीन सबाएग वह इन को आपको ओन agriculture अपरेग़ वार्स हो आपयधा है 12 है हर पर्षन को कितने मिले 3 मिले तो पहले पर्षन को 3 मिले 3 का फेक्टोरियल दूसरी को भी 3 मिले 3 का फेक्टोरियल दूसरी को भी 3 मिले 3 का फेक्टोरियल चौती को भी 3 मिला 3 का फेक्टोरियल किस प्रकार से मिला ठीक है उससे कोई फरक नहीं पड़ता अब बस यहां पर आपको क्या करना है सिंपली जैसे सॉल करते हुआ से सॉल करना है क्या सोगा 12 x 11 x 10 9 8 7 6 5 x 3 4 x 3 का फेक्टोरी एक तो यहां से कैंसल आप हो जाएगा राइट इस वाले को मालो ठीक है फिर दूसरे वाले को करते हैं वह भी क्या होगा 3 x 2 x 1 फिर नेच्स वाले को करते 3 x 2 x 1 और लास्ट वाला तो एज़ीज लेखते हैं क्योंकि 3 फेक्टोरेल से 3 फेक्टोरेल कैंसल आउट हो जाएगा इस सबको सॉल कर लो अराम से इतना तो सॉल करने सबको आता है ठीक है इतनी मैथमेटिक्स को आइफोक की सबको आती है आप इस जैसे ही सॉल करोगे तो रिजल्ट आजाएगा 3 6 9600 तो अगन क्या कह रहा है कि 12 ऑब्जेट्स को 4 लोगों में आप Илиकर इतने टाइप से जो है वो डिस्रिभीट कर सकते हो अगर हर परसंपको तीन- क्लियर हो गया होगा लास्ट कोशन यहां पर हम देखते हैं कॉंबिनेशन का जिसमें कोशिंग कह रहा है कि दस लड़कों तथा दस लड़कियों में से दस की समीटी बनानी है ठीक है तेन बॉइस दिर्ख है तेन गॉर्स है और टौटल कितने हो गए ट्विंटी हो गषाज पर एक कमिटी बनानी है जिसमें उनली तेन जो है परसन चाहिए ओके अब ये कह रहा है कि यह कितने प्रकार से किया जा सकता है 10 boys मेंसे 10 girls है और committee में only 10 जो है आपको जो है वो choose करना है candidate ओके और वो भी कितने प्रकार से किया जा सकता है अगर कमिटी में 4 लड़किया select हो देखो 4 लड़किया select हो कह दिया इसमे मतलब कि अगर 10 की ही committee है जिन में से 4 girls select हो चुकी है ठीक है तो जो 6 होंगे वो क्या होंगे boys होंगे 6 boys होंगे यानि कि 10 में से 6 तो boys select हुए है और 10 में से 4 girls select हुई है ठीक है अब इन 10 और 6 को मिला करके 10 की समीधी बनानी हो यह कितने प्रकार से की जा सकता है ठीक है तो बस आपको question को समझ के यह देखना है कि आप 10 में से 6 boys select हुए 10 में से 4 girls select हुई है अब इनका combination निकालो कि तयम की जो समीधी बनानी है 10 candidate वाली वो कितने प्रकार से की जा सकती है ठीक है तो अब हमारे पास जो यह वो मिल गया है हमें data पुरा question solve करने के लिए यहां पर तो इसका देखते हैं हम पहला 10 factorial upon combination क्या कहता है combination कहता है कि यह वाला formula यह उसकरो बीच में multiplication का दाएंग यह होगा है boys का case यह होगा है girls का case चाहल लट के select हुए 10 माइनस 4 का factorial 10 factorial पाए 6 का factorial और यह 10-6 कितना 4 का factorial हो गया और यह 10 factorial पाए 4 का factorial और यह हो गया मारा पास 6 का factorial अब easy है आपके लिए ठीक है आप आराम से solve कर सकते हो right क्या करना है आपको simply वही जो आप करते है 10 into यहां पर हम कर लेंगे 9 into 10 sorry 9 into 8 into 7 into 6 का factorial इतना लिख दिया यह उसे 6 factorial यह 6 से यह 6 कैंसल आगे जो भी कट रहा है उसे कार्ट तो simply ठीक है यह यह 3 से 9 जो है वो 3 टाइम इधर भी सेम करो right यहां पर यह 3 टाइम कैंसल आउट हो गया यह 4 टाइम कैंसल आट हो गया और बचा क्या यहां पर 10 इन्टू 3 इन्टू 7 इन्टू 10 इन्टू 3 इन्टू 7 इसको जब भी आप सॉल करोगे आपके पास जो है total combination आजाएंगे कि कितने वरकार से जो है दस candidate की समयती बनाई जा सकती है जब 6 तो boy select किया गए हो और 4 girl select की गई हो clear है इतना ठीक है तो यह थे combination के सारे के सारे questions राइट चलो next जो है मारे पास वह probability प्रॉबबिलिटी का case देखते है probability basically सबसे पहले जो classical definition दे गई थी वह औरस्तू द्वारा दे गई थी ठीक है probability जिसे आप इंदी में प्राइकता भी कहता है सबसे पहले जो initial stage पे जो इसकी definition दे गई पर अरस्तू के द्वारा दे गई औरस्तू ने एक word उसकिया probability के लिए जिसमें उसने कहा कि आप इस प्रिकार की जो condition है उसे probable conditions कह सकते है probability का मतलब क्या था कि कोई भी event के होने की संभावना कितनी है उसे ही अरस्तू ने कहा ये probable कहलाएगा ठीक है इसके बाद एक और definition आई जो जे बढ़नोली नहीं जे बढ़नोली कहता है कि probability चेक करने के लिए या फिर किसी एक event के होने की संभावना दितर्शाने के लिए आप एक formula यूज में ले सकते हैं इसमें आप क्याते है फेवरेबल इवेंट अपॉन टोटल इवेंट ठीक है टोटल इवेंट को से अगर आप फेवरेबल इवेंट को डिवाइड कर देते हो तो आपको यहां पे उस particular घठना के होने की संभावना जो है वो कितनी है वो पता लग जाएगा ठीक है mathematically आप इस प्रकार से भी लेख सकते हों P is equal to N A by N ठीक है यहां पर A क्या है A कोई इवेंट है और उस इवेंट के फेवरेबल होने की जो नंबर से कितना है और N क्या है यहां पर टोटल इवेंट है टोटल इवेंट कितने है उसमें से A इवेंट होने के फेवरेबल के इस definition को explain कर सकते हैं इसके बाद जो है लास्ट में एक और definition आई जिसे और definition भी कहते है यह सुत्र सिद्ध परिवहाशा भी कहते है वह मैसस और A कार्मगोरों ने जो है 1830 में जो है यह definition दी उसमें उनके अनुसार क्या थी definition कि कि किसी भी घटना की प्राइटा संख्या सू इवेंट की होने की probability number जो है एन अ एता एन एस का अनुपात होती है तो उन्होंने कहा कि एक है मालो ए उसके होने की probability कितनी होती है एन एबाए एन एस होती एन एक क्या है यहां पे और एस क्या है यहां नहीं हो सकती है उससे ज्यादा कि प्रोड़िटी नहीं हो सकती है maximum probability जो है वो 1 हो सकती है, तो सारे के सारे event को भी अगर आप sum कर दे, तो वो किसके बराबर आजाएगा, 1 के बराबर आएगा, ओके, दूसरा है कि एक event के होने की probability, या तो 1 होगी, या फिर 1 से कम होगी, ये कभी भी 0 से कम नहीं होगी, ठीक है, 0 से कम नहीं होगी, होगी तो 0 से जादा ही होगी, या फिर 0 के बराबर होगी, या निकि वो event होगा ही नहीं, ये ही हो सकता है, जादा से जादा, minus में कभी भी नहीं हो सकती, कोई भी probability क्या, probability कभी भी negative नहीं हो सकती, या तो वो 0 से जादा होगी, यह हो गई probability से related कुछ important points अब देखते है कुछ important questions कि इस प्रकार की question बहुत easy-easy से है मैं तो कहते हुए सारे कि सारे questions आप easily solved कर लेती हो और exam में अगर ऐसे question आते है ऐसे portion आते हैं तो इसे question आते है भी बहुत कि लेवल पे एक non mathematical background से related जो क्वेशन है वो इतने ही एजी लेवल पर पूछे जाते है जब आप केमेस्ट्री पढ़ रहे हैं ठीक है यह कोई मैथमेटिक्स का एक्जाम नहीं होगा यहां पे तो बहुत कोई हाई-फाई क्वेशन नहीं आने गाने यहां पर इजी से क्वेशन आते हैं बिल्कुल इस है कितनी है आप वगर खेलते ह। ठीक है एक डाइस पर हर उसके एक नंबर होता है चार से अधिक अग आने की यानि की एक फेस पर चार से अधिक चार से अधिक कितना हो सकता है पांच हो सकता है चार से अधिक कितना हो सकता है एक डाइस में पांच हो सकता है या च्छै हो सकता है दोई कंडिशन हो सकती है तो हम यहां पर कहते हैं कि फेकने पर चार से अधिक आने की जो संभावना है वो कितनी है वो दो संभावनाएं है यहां पे तो favorable event कितने हुए यहां पे two only two है ठीक है और total event कितने है डाइस को आप फेकते हो तो छे प्रकार के numbers आपको मिल सकता है ठीक है तो total event कितने हुए तोटल हो गए 6 तोटल हो गए 6 तो अगर आपको यहां पर probability चेक करना है तो कैसे करोगे आप यहां पर हमें पता है probability क्या होता है याने की फोर से अधिक अंक आने की प्रॉबिलीटी कितनी है वो वर्न बाइट तू है सुरी वह वर्न बाइट त्री क्लियर है थिना ठीक है छो नेक्स्ट है देखते हैं हम यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि एक थेले में तीन लाल गेंद है और पांच जो है सफेद गेंद रखी हुई है ठीक है एक गेंद निकाली जाती है इसकी सफेद होने की प्राइक्टा कितनी है तो आप कह सकते हो यहां से सफेद होने की प्राइक्टा कितनी है पांच ही गेंद है पांच ही बार हो है वो नि निकालने के कोशिश करोंगे तो लाल हात में जाएगी ठीक है तो फेवरेबल इवन्ट कितने है यहाँ पर फेवरेबल इवन्ट तो है पांच टोटल इवन्ट कितने हैं है तो हम यहां पर प्रॉबिब्यक्टी निकालेंगे फेवरेबल अपॉण टो के इस प्रेकार से भी आप जो है वह प्रॉबिब्यिटी चेक कर सकते हैं यहां पर हमारा कि एक में8 इनाम की टिक्टे हैं दो नहीं लाएंगों पर नच्छे पर this एक लोटरी में 8 इनाम की टिक्टे तथा 32 अधिरिक्त टिक्टे है यानि की Total tickets कितनी है Total Ticket कितनी है यहांपर 8 तो जो है इनार की है okay इससे तो मैं प्राइद मिलेगा और 32 जो है वह अलग है माँदल्लब वह आपको ले भी लेते हो तो उससे कोई प्राइद उसके कोई प्राइद नहीं है यानि कि टोटल तो जो है यहां पे कितनी हो गई 40 हो गई ठीक है एक भ्यक्ति एक टिकेट खरीटता है उसके इनाम जीतने की जो है वो प्राइकता कितनी है तो इनाम तो केवल 8 टिक्टो पर ही है तो favorable event कितने हुए फेज़ेवरेबल явंक हुए हमारे पास आठ धेवरेबल इविंट कितने है आठ तो प्रॉबबिलेटि कितने हो सँकती है फेज़ेबल आठ है ऑर टोटल कितने है 40 है ठीक है तो इसको जब आप सॉल करते हों त्यों आपको आराम से यहाँ पर प्रॉबिलिटी मिल जाती है उस पर्सन के जीतने की अगर वो एक टिकेट खता है तो 8 आप एक बार देखें ना जो हमने अभी किये हैं कोशन वैसे ही कोशन है सिमिलर से ठीक है तो इस क्लास में इतना ही और इसके साथ ही आपकी युनिट फर्स्ट जो है वो कंप्लीट होती है नेक्स क्लास में हम कोलोईडल वाली युनिट देखेंगे जो आपकी शायद फूर्ट युनिट है ओके चलो